हाई फ्रेंद्स वेलकम बैक तो माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं रेस्टरॉंट स्टाइल पनी चिली ग्रेवी वो भी घर पर यह मेरे कुछ फेवरेट रेसिपीज में से एक है और आम शूर कि आपको भी बहुत अच्छा लगेगा तो जल्दी से लेट्स किट स्टार्ट सबसे पहले हम 200 ग्राम पनी लेंगे और उसे चोटे-चोटे पीसेज में चॉप कर लेंगे फिर हमें पैन में 1 टीस्पून ओयल लेंगे और टिशू पेपर के हेल्प से इसे अच्छे से साइज में स्प्रेड कर देंगे ताकि पनीर कुक करते टाइम वो स्टिक ना हो ओयल के गरम हो जाने के बाद हम 1 टीस्पून ओयल और लेंगे और उसमें अपना चॉप्ट पनीर एड़ कर देंगे नेक्स्ट हम डालेंगे थोड़ा सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, टॉमरिक पाउडर और पेपर पाउडर इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं फिर हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पनीर को टू मिनिट्स के लिए हाई फ्लेम पे कुक करेंगे अब हमारा पनीर रेडी हो गया है, हम इसे साइड में रख देंगे नेक्स्ट हम ले रहे हैं थ्री टेबल स्पून्स ओयल और इसे अच्छे से हीट कर लेंगे ओयल के हीट हो जाने के बाद हम एड़ करेंगे फो टेबल स्पून चॉप्ट गार्लिक इसके साथ हम एड़ करेंगे 2 इंच चॉप्ट जिंजर इनको थोड़ा मिक्स कर लेंगे फिर हम एड़ करेंगे ग्रीन चिली जिसे मैंने बीच से स्लिट कर दिया है इसे हम थोड़े सेकंड्स तक हाइफ लेम पे कुक करेंगे नेक्स्ट मैं आड़ कर रहे हूँ वन मीडियम साइज़ अनियन जिसके मैंने शेल्स को स्क्वेर शेप में कट कर लिया है फिर मैं आड़ कर रहे हूँ हाफ कैपसिकम और थोड़े से स्प्रिंग अनियन के वाइट्स इन सबको हम अच्छे से हाइफ लेम पे वन मिनिट तक कुक करेंगे नेक्स्ट मैं आड़ कर रहे हूँ हाफ टीस्पून सॉल्ट और सॉल्ट आड़ करने के बाद हम इसे थोड़े देर कुक करेंगे फिर मैं आड़ कर रहे हूँ 3 टेबल स्पून शेजवान सॉस या चटनी 1 टीस्पून सोया सॉस एंड 1 टेबल स्पून रेड या ग्रीन चिली सॉस हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाइ फ्लेम पर इससे हमारे पनीर चिली में थोड़ा स्मोकी फ्लेवर आएगा अब मैं आड़ कर रहे हूँ 1 टेबल स्पून स्वीट चिली सॉस ये ओप्शिनल है फिर हम डालेंगे 1 टेबल स्पून पेपर पाउडर इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर मैं आड़ कर रहे हूँ 2 टेबल स्पून स्प्रिंग अनियन ग्रीन्स और एक छोटा टमेटो जिसे मैंने चॉप कर लिया है इसे 30 सेकंड्स तक हाई फ्लेम पे कुक करेंगे हमें टमेटो को ओवर कुक नहीं करने अब हम 1 अना हाफ कप्स होट वाटर इसमें अड़ करेंगे अब हमें इसे थोड़ा थिक करना है जिसके लिए मैंने लिया है 2 टेबल स्पून कॉन फ्लार उसमें 3 टेबल स्पून वाटर आड़ करके मिक्स कर लेंगे उसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए सलरी आड़ करने के पहले हम अपने ग्रेवी में पनीर को आड़ कर लेंगे पनीर को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम थोड़ा थोड़ा करके अपना कॉन फ्लार जरी इसमें डालेंगे और उसे मिक्स करते रहेंगे फिर हम इसे 1-2 मिनिस तक मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे कॉन फ्लार के आड़ करने से हमारी ग्रेवी काफी थिक हो जाएगी लाइक करें अपने थौट्स को कॉमेंट करें और अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर दे ऐसे ही इजी और टेस्टी रेसिपी इसके लिए साथ में आप बेल आइकोन को हिट करना ना भूले तक कि जब भी मैं एक रेसिपी अपलोड करूँ तब आपके फोन पे एक नोटिफिकेशन आ जाए थैंक्स पर वाचिंग और सी यू इन दे नेक्स्ट वीडियो